डिज्नी की सबसे famous fairy tale Beauty and the Beast, जिसकी एनिमेटेड फिल्म साल नाइनटीन नाइंटी वन में और लाइव एक्शन मूवी साल दो हज़ार सत्रह में रिलीज हुई थी। पर भले ही डिज्नी की ये फेरी टेल आपको फिक्शनल कहानी लगे, पर एक्चुअली में Beauty and the Beast inspired है कैथरीन और पेट्रूस गोंजाल्वेस नाम के कपल की सच्ची घटना पर। लेकिन भले ही हर फेरी टेल की तरह ब्यूटी एंड the beast में भी एंड में सब कुछ सही हो जाता है, लेकिन कैथरीन और पेट्रूस की दुख भरी घटना में ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तो आखिर क्या हुआ था कैथरीन और पेट्रूस गोंजाल्वेस के साथ? तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको इस जैसी और वीडियो देखने को मिल सके। ब्यूटी एंड the beast के डिज्नी वर्जन में बेल, जो कि एक स्ट्रॉन्ग, खूबसूरत और इंटेलिजेंट लड़की थी, वो एक बीस्ट जिसके ऊपर एक कर्स या श्राप होता है, उसके ही प्यार में पड़ जाती है और एंड में उनका प्यार ही इस श्राप को तोड़ देता है। पर जो हमारे असली कपल थे जिससे हमें ब्यूटी एंड the beast की इंस्पिरेशन मिली है, उसमें से बीस्ट का कैरेक्टर जिससे इंस्पायर्ड था उसका नाम था पेट्रूस गोंजाल्वेस, जिसका जन्म साल फिफ्टीन थर्टी सेवन में कैनरी आइलैंड नाम की जगह पर हुआ था। और पेट्रूस गोंजाल्वेस को रियलिटी में तो कोई श्राप नहीं मिला था, बल्कि वो एक हाइपरट्रिकोसिस नाम की जेनेटिक कंडीशन से पीड़ित था, जिसे एम्ब्रस सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है। इस कंडीशन में इंसानों की बॉडी पर हद से ज्यादा हेयर ग्रोथ हो जाता है। इसी वजह से लोग आम भाषा में इस बीमारी को वेयरवुल्फ सिंड्रोम से भी जानते हैं। पर पंद्रह सौ के पीरियड में इस टाइप की बीमारी होना काफी बड़ी बात थी, इसलिए उस टाइम के लोग इस बीमारी से पीड़ित लोगों को इंसानों की तरह नहीं बल्कि एक आधी मानव की तरह ज्यादा देखते थे। और इस वजह से लोग ये सोचते थे कि इस बीमारी से पीड़ित लोग इंसान कम और बीस्ट ज्यादा हैं। इसी वजह से जब पेट्रूस की उम्र सिर्फ दस साल की थी तो उनको एक केज के अंदर बंदी बनाकर रखा जाता था और उनको खाने तक में रॉ मीट और दूसरे जानवरों की चीजें दी जाती थी। जिसके बाद जाकर साल फिफ्टीन फोर्टी सेवन में पेट्रूस को शिप करके फ्रांस भेज दिया गया, एक गिफ्ट की तरह किंग हेनरी the second को। और जैसे ही पेट्रूस फ्रांस पहुंचते हैं तो उनको फौरन ही एक तहखाने में बंदी बनाकर ले जाया जाता है, ताकि उनको उस टाइम के डॉक्टर ऑब्जर्व कर सके। और अलग अलग डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन के बाद डॉक्टर्स इस कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि पेट्रूस सिर्फ दस साल के बच्चे हैं, जिसकी बॉडी और फेस पर कुछ एक्स्ट्रा बाल निकल आए हैं। डॉक्टर के इस फैसले के बाद किंग हेनरी सेकेंड ने पेट्रूस को एडुकेशन दिलवाने का फैसला किया। हालांकि किंग हेनरी ने तो ये सोचा था कि पेट्रूस आम बच्चों की तरह नहीं पढ़ पाएंगे, लेकिन यंग पेट्रूस ने सबको हैरान कर दिया जब कुछ ही दिनों में न सिर्फ उसने लैटिन लैंग्वेज सीख ली, बल्कि कुछ सालों के अंदर नोबल एटिकेट्स में भी महारत हासिल कर ली। और धीरे धीरे कर कर लोगों में एक बीस्ट की छवि तोड़कर पेट्रूस गोंजाल्वेस किंग हेनरी के कोर्ट का हिस्सा तक बन गए। लेकिन भले ही पेट्रूस अब एक रॉयल कोर्ट का हिस्सा थे और उन्हें अब लोग बीस्ट तो नहीं मानते थे, पर फिर भी रॉयल कोर्ट में उन्हें सिर्फ एक मजाक का जरिया समझा जाता था और उन्हें कोर्ट का हिस्सा सिर्फ एक एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए ही बनाया गया था। जिस तरह उस टाइम पर बोनो को सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए कोर्ट का हिस्सा बनाया जाता था और वहां के मौजूद लोग पेट्रूस की कंडीशन को एक बीमारी नहीं समझते थे, क्योंकि पेट्रूस की ये बीमारी इतनी रेयर थी कि आज तक पूरे इतिहास में इस कंडीशन के सिर्फ पचास से साठ ही केस देखने को मिले हैं, जिसमें से पेट्रूस ही हाइपरट्रिकोसिस कंडीशन के पहले रिकॉर्डेड केस थे। अगर आपने Beauty and the Beast movie देखी है तो आपको ये याद होगा कि दूसरी फेरी टेल की तरह इसमें कोई विकेड विच या इविल क्वीन नहीं थी, पर इस पेट्रूस की कहानी में एक इविल क्वीन जरूर मौजूद थी, किंग हेनरी की वाइफ कैथरीन डोमिनिची। और किंग हेनरी की डेथ के बाद कैथरीन ही फ्रांस की नई क्वीन बनी और इतिहास में क्वीन कैथरीन का नाम भी उनकी इविल हरकतों की वजह से ही दर्ज है, जहां पर क्वीन कैथरीन ने सैकड़ों इनोसेंट सिविलियन को रोड पर ही मरवा दिया था, जिसके बाद जाकर क्वीन कैथरीन ने सिर्फ अपने एंटरटेनमेंट के लिए पेट्रूस की अरेंज मैरिज करवाने का फैसला किया, वो भी बिना उसकी फ्यूचर वाइफ को उसकी हेरी कंडीशन के बारे में बिना बताए। इसलिए क्वीन कैथरीन इस शादी के लिए अपनी एक मेडन को चुनती है जिसका नाम भी कैथरीन ही था। और क्वीन कैथरीन का इस शादी करवाने का सिर्फ एक ही मकसद था कि क्वीन कैथरीन ये जानने में उत्सुक थी कि पेट्रूस और कैथरीन के मिलकर किस तरह के बच्चे पैदा होते हैं, और वो ये उम्मीद कर रही थी कि उनके बच्चे भी पेट्रूस की कंडीशन के साथ ही पैदा होंगे, जिससे आगे चलकर भी उनके ये बच्चे रॉयल कोर्ट के पेट ही बनेंगे। और जैसे ही मेडन कैथरीन क्वीन का फैसला सुनती हैं अपनी शादी को लेकर, तो वो चाहकर भी इस मैरिज के फैसले को रिजेक्ट नहीं कर सकती थी, क्योंकि ये एक क्वीन का ऑर्डर था। और इसलिए जब पेट्रूस और कैथरीन की शादी होती है तो शुरुआत में तो कैथरीन इस शादी से काफी दुखी रहती हैं, पर धीरे धीरे वक्त के साथ साथ पेट्रूस का केयरिंग नेचर देखकर कैथरीन को भी पेट्रूस से प्यार हो जाता है और कुछ साल में कैथरीन और पेट्रूस के दो बच्चे भी होते हैं, पर दोनों बच्चों में से किसी के पास भी पेट्रूस की तरह कंडीशन नहीं होती, जिसके बाद सबसे ज्यादा क्वीन कैथरीन ही डिसअपॉइंट होती हैं। लेकिन कुछ साल बाद आगे चलकर कैथरीन और पेट्रूस के छह और बच्चे होते हैं, जिनमें से चार बच्चे पेट्रूस की ही तरह हेरी कंडीशन के साथ जन्म लेते हैं, जिसके बाद क्वीन कैथरीन का तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं होता। इसलिए क्वीन ने पेट्रूस और उसकी पूरी फैमिली को यूरोप के दूसरे रॉयल फैमिली के पास अलग अलग जगहों पर उनके एंटरटेनमेंट के लिए भेजना शुरू कर दिया। और अगर आप आज यूरोप के इतिहास को खंगालें तो आपको ज्यादातर हर रॉयल कोर्ट में पेट्रूस और उनके बच्चों की पेंटिंग जरूर देखने को मिलेगी, जिसके बाद जाकर पेट्रूस ये फैमिली आखिरकार जाकर इटली में सेटल हो गई, जहां पर ड्यूक रेनोचियो ने उन्हें एम्प्लॉय किया। लेकिन फिर भी पेट्रूस की फैमिली को हमेशा एक प्रॉपर्टी की तरह ही ट्रीट किया जाता था, ना कि एक आम इंसान की तरह। इसी वजह से ड्यूक भी पेट्रूस की फैमिली को अपने फ्रेंड सर्कल में भेजते रहते थे उनके एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए। और पेट्रूस और कैथरीन की जिंदगी सिर्फ रॉयल फैमिली के हाथ ही कठपुतली बनकर रह गई थी। भले ही वो ऊपर से रॉयल कपड़े पहनते थे, पर उनकी लाइफ पर उनका जरा सा भी कंट्रोल नहीं था। और हद तो तब हुई जब उनके बच्चों को भी सेम परेशानी से गुजरना पड़ रहा था। तो भले ही Beauty and the Beast movie में आखिर में बीस्ट सही हो गया था और प्रिंसेस के साथ वो अपनी जिंदगी हंसी खुशी बिताता है, पर असली जिंदगी में इस ब्यूटी एंड the beast को अपनी पूरी जिंदगी इन रॉयल फैमिली के बीच कठपुतली की तरह बितानी पड़ती है। लेकिन सबसे दुख भरी चीज तो ये हुई कि कैथरीन की डेथ का तो इतिहास में रिकॉर्ड है, पर पेट्रूस की तो डेथ का भी रिकॉर्ड नहीं, क्योंकि उस टाइम पर डेथ का रिकॉर्ड सिर्फ उन्हीं का होता था जिनको डेथ के बाद लास्ट राइट नसीब होते थे। और पेट्रूस के केस में उन्हें लास्ट राइट तक नहीं दिए गए थे, क्योंकि उनको एंड तक एक आम इंसान का स्टेटस तक नहीं मिला था, सिर्फ और सिर्फ उनकी मेडिकल कंडीशन की वजह से। तो मेरे हिसाब से इस ब्यूटी एंड the beast की कहानी में असली विलन तो समाज या सोसाइटी थी, जो हमें बिना दूसरे की परेशानी समझे ही उसका मजाक बनाने की सीख देता है। आपके हिसाब से असली विलन कौन था? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।